नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Cubase mixing mastering. ठीक है, ये एक बहुत बड़ा एक सब्जेक्ट है जो सब्जेक्ट के बारे में हमको बहुत बार बोला गया है, जैसे कि इसका ऊपर थोड़ा सा ट्यूटोरियल दीजिए जैसे कि हम लोगों को समझ पाए Mixing mastering का टाइम पर हम लोगों को क्या सोचना पड़ेगा, मतलब किस टाइप का किस चीज़ का ऊपर ध्यान लगा के हम लोगों को देखना पड़ेगा। तो उसके लिए हम थोड़ा आज वीडियो देंगे, दो तीन पार्ट हो सकते हैं, नहीं तो एक पार्ट में अगर देंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा। पहले मेन जो चीज़ है, जैसे कि जिसका पास होम रिकॉर्डिंग स्टूडियो है, ठीक है, होम रिकॉर्डिंग स्टूडियो में इस टाइप का हो सकता है, स्क्वायर भी हो सकता है। हम जस्ट एग्जांपल के लिए आप लोग दे रहे हैं, जैसे कि ये हम लोगों का मेन डोर है, ठीक है, स्टूडियो का अंदर। तो आप लोग इस साइड में पर्टिकुलरली फ्लोर कर सकते हो, इस जगह पर फ्लोर कर सकते हो, और नहीं तो साइड में कोई भी एक जगह में, जैसे कि ये जगह पर आप लोग सिंगर का रूम रख सकते हो और पूरा फ्लोर रख सकते हो। और इधर इधर एक नॉर्मली ये डबल डोर होगा, डबल डोर होगा, तो इसमें आप लोग कंट्रोल रूम को सजा सकते हो, इस टाइप का कनेक्शन कर सकते हो। इधर स्पीकर रहेगा, इधर स्पीकर रहेगा, तो इधर म्यूजिशियन जो रहेगा और इधर सिंगर रहेगा, तो इसमें चल सकते, प्रॉब्लम नहीं है कोई। अभी एकॉस्टिक के बारे में बहुत सारा लोगों को एक्चुअली क्या है, एकॉस्टिक मटेरियल तो बहुत सारा कुछ होता है, तो हम आप लोगों को लिए जिसका उतना बजट नहीं है तो हम आप, आप लोगों को सजेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि आप लोग थोड़ा ग्रासुल का यूज़ करो। ग्रासुल बोल के एक मटेरियल होता है, जो मटेरियल बहुत अच्छा काम करता है फॉर एकॉस्टिक। और एकॉस्टिक करने के बाद ग्रासुल लगाने के बाद उसके ऊपर आप लोग थर्मोकोल लगा सकते हो, नहीं तो थर्मोकोल का नहीं लगा के थोड़ा जो ये मिलता है ना अमेज़न में कुछ मिलता है, जैसे कि आप लोग देख भी सकते हो, जैसे कि इस टाइप का कुछ मिलता है जिसको एकॉस्टिक फोम बोलते हैं, एकॉस्टिक फोम इस, इस टाइप का कुछ मिलता है। मगर ये थोड़ा कॉस्टली हो जाता है क्योंकि इसका आ, थोड़ा सा रोल लेना लेने का नहीं तो स्क्वायर टाइप का जो होता है दो फुट बाय दो फुट का जो होता है कॉस्टली हो जाता है। मगर ये जो ग्रासुल है, ग्रासुल उतना ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। तो एकॉस्टिक करना पड़ेगा, अच्छा से एकॉस्टिक करना पड़ेगा। अभी आ रहा है क्या, मल्टीपल टाइप ऑफ सिंगर्स, जैसे कि एक सिंगर्स मेल सिंगर्स, एक सिंगर्स ये भी मेल सिंगर्स, और ये एक सिंगर्स, ये फीमेल सिंगर्स, और ये एक सिंगर्स, ये भी फीमेल सिंगर्स।
अभी चार लोगों का वोकल क्वालिटी अलग-अलग टाइप का है, चार टाइप का है। तो जैसे कि ये इसका जो वोकल क्वालिटी और इसका जो वोकल क्वालिटी दोनों का अंदर अलग-अलग अलग भी हो सकते हैं, क्योंकि अलग-अलग म्यूजिशियन अलग-अलग सिंगर्स का वोकल क्वालिटी नहीं, वोकल पिच का मतलब वोकल का जो टोन होता है, टोन अलग-अलग होता है। तो इसका हिसाब से हम लोग माइक्रोफोन क्या रखे, पोजीशन क्या रखे, ये बहुत ही जानना ज़रूरी है। नहीं तो क्या होगा, रिकॉर्डिंग अगर ठीक से नहीं बन पाएगा तो आप लोग आगे नहीं जा सकता, आगे नहीं बढ़ सकता, क्योंकि रिकॉर्डिंग क्वालिटी अच्छा होना चाहिए तभी तो आप लोग इफेक्ट यूज़ करोगे। तो ये हो गया एक बात। उसका साथ साथ हम लोग क्या करेंगे, क्या मान लीजिए हमारे पास एक सिंगर्स आया है जो फीमेल सिंगर है, जो गाना गाएगा, मगर इसका जो वोकल का क्वालिटी थोड़ा भारी टाइप का क्वालिटी है, ठीक है। भारी टाइप का क्वालिटी मतलब इसका लो फ्रीक्वेंसी अच्छा है, नॉर्मल जो सिंगर्स होता है, फीमेल सिंगर्स होता है, उससे थोड़ा लो ज़्यादा है, ठीक है। तो वो उसको हम लोग कैसे रिकॉर्डिंग करें, तो माइक्रोफोन जो होता है हम लोगों का स्टूडियो के अंदर जो माइक्रोफोन यूज़ करते हैं, तो डायनामिक और कंडेंसर दो टाइप का माइक्रोफोन होता है। डायनामिक माइक्रोफोन से रिकॉर्डिंग कर सकते हो, प्रॉब्लम नहीं है कुछ, कंडेंसर माइक्रोफोन से भी रिकॉर्डिंग कर सकते हो, मगर कंडेंसर माइक का रिस्पॉन्स क्वालिटी मतलब उसका कैचिंग पावर थोड़ा अच्छा होता है और बोथ साइड, मतलब जैसे कि अगर इधर एक कंडेंसर माइक्रोफोन रहेगा तो इसका पूरा सर्कल वाइज रिकॉर्डिंग करने का सक्षम है, मतलब रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और डायनेमिक माइक्रोफोन अगर रखोगे तो उसका फ्रंट सेक्शन ही वो रिकॉर्ड कर सकते हैं, मतलब एरिया लिमिटेड है, उससे ज़्यादा एरिया मतलब दूर से अगर आ, कोई कुछ आ, गाना गाए नहीं तो कोई कुछ बोले तो जितना दूर दूर जाओगे उतना पतला होता जाएगा वोकल, वोकल का जो टोन है पतला होता जाएगा। तो कंडेंसर और डायनामिक कोई भी माइक्रोफोन से हम लोग ले सकते हैं, मगर जनरली कंडेंसर माइक्रोफोन में ही रिकॉर्डिंग ज़्यादा होता है। होम स्टूडियो बोलिए, रिकॉर्डिंग स्टूडियो, मतलब जो लोग एक रूम बना लिया है एकॉस्टिक, उसका हिसाब से एक कंडेंसर माइक्रोफोन डाल दिया है, कंडेंसर माइक्रोफोन का माइक्रोफोन को उससे रिकॉर्ड करते हैं। और एक साउंड कार्ड लगेगा, क्योंकि साउंड कार्ड तीनों कैटेगरी का आप लोग देख लेना, साउंड कार्ड के बारे में भी हम बोला है, तीनों टाइप का अलग अलग कैटेगरी के लिए साउंड, तीनों अलग अलग कैटेगरी का साउंड कार्ड है। तो अगर हम लोग कैटेगरी वन, कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री में डिवाइडेड करें, जैसे कि कैटेगरी थ्री के अंदर पड़ता है यूएडी, यूएडी साउंड कार्ड पड़ता है, बहुत बहुत अच्छा क्वालिटी। आ, इसका आर एम ई हमारा बहुत फेवरेट एक साउंड कार्ड होता है, बेबी बेबी प्रो फिफ्टी, तो बहुत बहुत अच्छा है। आर एम ई हो सकता है। और इसका साथ साथ एपोजी, आ, तो ये साउंड कार्ड बहुत अच्छा, और भी बहुत सारा साउंड कार्ड है जैसे कि कैटेगरी थ्री के अंदर पड़ता है, सबसे बेस्ट कैटेगरी के अंदर पड़ता है। तो ये सभी के लिए पॉसिबल नहीं है, क्लोज कर देता है। ये हम लोगों के लिए पॉसिबल है मीडियम रेंज का, जो जैसे कि focusrite हो सकता है, मोटू हो सकता है, एम ऑडियो हो सकता है, आ, नहीं तो आप लोग प्रीसोनस हो सकता है, बहुत सारा होता है, ऑडिएंट हो सकता है, बहुत सारा कैटेगरी का साउंड कार्ड है, कोई भी साउंड कार्ड हम लोग ले सकते हैं। अभी मेन जो पॉइंट है, माइक्रोफोन पोजीशन हम लोग कैसे रखेंगे। माइक्रोफोन पोजीशन मतलब जैसे कि सिंगर्स जो माइक्रोफोन का साथ, मतलब सिंगर्स जो खड़ा होंगे तो माइक्रोफोन किधर रखेगा और माइक्रोफोन का किस टाइप का, मतलब सिंगर्स का अगर कंडेंसर माइक्रोफोन, मान लीजिए कंडेंसर माइक्रोफोन है, ठीक है, कंडेंसर माइक्रोफोन, सिंगर्स इधर खड़ा हुआ है तो इसका अंदर दूरी जो रहेगा, जैसे कि इसका डिस्टेंस जो रहेगा six to ten inch, ten inch हम लोग रख सकते हैं, ठीक है। सिक्स टू टेन इंच अगर हम लोग जितना पीछे जाओगे, मतलब जितना पीछे सिंगर्स जाएगा उतना वोकल पतला होता जाएगा, और जितना फ्रंट में आएगा उतना उसका वोकल बेस होता जाएगा, मतलब बेस मतलब बेस थोड़ा बढ़ जाएगा। तो ज़्यादातर बेस अगर बढ़ जाएगा तो उसका एनर्जी थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, इसीलिए ज़्यादा बेस नहीं लेना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं लेना चाहिए। तो ऐसा जगह पर खड़ा मतलब रखना पड़ेगा सिंगर्स को, जैसे कि इसका वोकल क्वालिटी बहुत अच्छा आए, ठीक है। तो उसका हिसाब से आप लोगों को छोटा-छोटा रिकॉर्डिंग करके देख देख लेना पड़ेगा, जैसे कि ये जो वोकल रिकॉर्डिंग हो रहा है ये ठीक है कि नहीं है। और वोकल रिकॉर्डिंग का टाइम पर आप लोगों को ये फेडर को देखना है, लेफ्ट साइड में फेडर को देखना है, रिकॉर्डिंग वॉल्यूम लेवल ये थोड़ा माइनस ट्वेल्व के ऊपर जाना नहीं चाहिए। रिकॉर्डिंग वॉल्यूम लेवल ये है हम लोगों का माइनस ट्वेल्व ये है, इसके ऊपर वोकल का ये जो मीटर मीटर रेंज ऊपर में जाना नहीं चाहिए, तो ये देखना है, ज़रूरी है देखना। तो ठीक है, चलिए ये हो गया एक नंबर वन पॉइंट। मतलब ये पूरा कैटेगोरिकली जैसे एकॉस्टिक कैसे बनाना है, कैसे माइक्रोफोन को सेट करना है, कैसे सिंगर को रखना है। अभी हम लोग आ रहे हैं क्या, जैसे कि एक लो बेस, मतलब जो सिंगर्स हमारे पास अभी आया है उसका बेस थोड़ा ज़्यादा है, नॉर्मल बेस ही ज़्यादा है, ठीक है। तो नॉर्मल बेस अगर ज़्यादा है तो उसको फ्रंट में ले आने का उतना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ज़्यादा फ्रंट में आएगा तो और भी बेस बढ़ जाएगा, मगर उसका नेचुरलिटी भी रखना है। तो इसीलिए सिक्स इंच बहुत अच्छा है distance, distance between microphone and singers, दोनों का अंदर छः इंच का दूरी अगर रहेगा तो आ, आप लोग बहुत आसानी से बहुत अच्छा करके और उसका जो नेचुरल क्वालिटी का वोकल है वो वोकल आप लोग ले सकते हो। तो वोकल लेने के बाद अभी हम लोग आएंगे आ, मेन मेन आ, जगह पर, जैसे कि हम प्रैक्टिकल करके देखें, सेकंड चैप्टर में प्रैक्टिकल करेंगे तो ई बटन में हम लोग क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारा ऑप्शंस दिया हुआ है। तो बहुत सारा ऑप्शंस नहीं, बहुत सारा इंसर्ट में बहुत सारा जगह है, तो वो जगह कैसे हम लोग मतलब कैसे यूटिलाइज करेंगे, ठीक है। मोस्ट ऑफ द टाइम ये जो इंसर्ट का जो सेक्शन है ये डायनेमिक प्लगइन के लिए यूज़ होता है, और इस सेंड का जो सेक्शन है ये स्टैटिक प्लगइन के लिए यूज़ होता है। तो डायनेमिक और स्टैटिक कैसे हम लोग पता लगाएंगे, जैसे कि गाना चलते वक्त जो प्लगइन पार्टिकुलरली गाना का साइन वेव का कर्व के हिसाब से नहीं तो गाना का जो उसका अंदर जो फ्रीक्वेंसी है कम ज़्यादा कम ज़्यादा फ्रीक्वेंसी के हिसाब से जो लाइव उसको काम करते जाएगा तो उसको डायनेमिक इफेक्ट बोलते हैं। और स्टैटिक इफेक्ट है, अब एक रिवर्ब लगा दिया है पर्टिकुलर एक सर्टेन परसेंटेज में रिवर्ब लगा दिया, तो वो रिवर्ब वही जगह पर रहेगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा तो कोई उसका प्रॉब्लम नहीं है, वो फ्रीक्वेंसी अगर घटेगा उस उससे भी उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब वो जो दिया है वो सेटिंग करके दिया है वही रहेगा। तो ये हो गया नंबर वन पॉइंट। तो इसके अंदर पहले तो जो लेना पड़ेगा, जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, नॉइस रिडक्शन पहले कर देते हैं। पहले नॉइस, हम बोल रहे हैं क्या, यूनिवर्सल एक मेथड बोल रहे हैं, नॉइस रिडक्शन हम लोग करेंगे। तो नॉइस रिडक्शन के लिए हम लोग इधर से भी कर सकते हैं, चैनल स्ट्रिप में अगर गेट में करेंगे तो पर्टिकुलरली थ्रेशोल्ड पॉइंट को अगर अगर हम लोग फोर्टी, फोर्टी में अगर एडजस्ट करेंगे, जैसे कि माइनस फोर्टी, माइनस फोर्टी में अगर एडजस्ट करेंगे तो ये स्ट्रिप को पहले दे देना पड़ेगा, उसके बाद इंसर्ट में आना पड़ेगा। स्ट्रिप पहले रहेगा, उसके बाद इंसर्ट। तो स्ट्रिप हो गया, नॉइज़ गेट काम कर रहा है, उसके बाद इंसर्ट में आ रहा है। तो अभी यूनिवर्सल पॉइंट में हम लोग जाएंगे, जैसे कि हम लोगों को एक फ्रीक्वेंसी लेना पड़ेगा, तो बहुत अच्छा EQ मतलब इक्वलाइजिंग, equalizer लेना पड़ेगा जो फ्रीक्वेंसी को हम लोग बैलेंस करेंगे। तो EQ अगर हम लोग क्लिक करें तो बहुत सारा EQ है इसमें, बहुत सारा एक्सटर्नल EQ है, इंटरनल EQ है, जैसे कि अपना स्टॉक कुछ EQ है। तो इसका अंदर हम कुछ आप लोगों को सजेस्ट करेंगे, जैसे कि ये EQ आप लोग यूज़ करके देख सकते हो। जैसे कि cubase का अपना जो फ्रीक्वेंसी है बहुत अच्छी EQ है, ये बहुत अच्छी EQ है, आप लोग ये EQ यूज़ कर सकते हो। Any type of female vocal, any type of male vocal, बहुत अच्छा यूनिवर्सल हम बोल रहे हैं। उसके बाद आ, ये आप लोग थर्ड पार्टी अगर EQ में अगर जाओगे तो एम एक का EQ यूज़ कर सकते हो, जैसे कि एम एक टू फिफ्टी, नहीं तो एम एक टू हंड्रेड, नहीं तो आ, उसका साथ साथ वेव्स का जो EQ है, जैसे कि ये वाला EQ बहुत अच्छा EQ है, आ, ये यूज़ कर सकते हो। नहीं तो आप लोग ये भी कर सकते हो, आ, जैसे सॉरी एम हाँ एम एक ये वाला जो EQ है ये भी कर सकते हो। मगर देखो इसके अंदर जो mid frequency, low frequency and high frequency का रेंज है, ठीक है, उससे क्या होता है पर्टिकुलरली डिजिटली आप लोग इसको आ, सेट कर सकते हो। जैसे कि हाई फ्रिक्वेंसी के अंदर हम लोग दो डीबी बढ़ा सकते हैं। तो दो डीबी बढ़ाएंगे कौन सा फ्रीक्वेंसी का ना, मैक्सिमम रेंज 125 हर्ट्ज जो है ये, ये जो दिया हुआ है 7 10 125, तो ये जो दिया है दो दो नॉब है इसके अंदर। तो ये हम लोग ए डीबी का नॉब है और ये जो नॉब है ये नॉब है जैसे कि हम लोग टेन के को बढ़ा रहा है, फाइव के को बढ़ा रहा है, तो इसका हिसाब से हम लोग सेट कर सकते हैं। मगर इसके अंदर जो एम के अंदर जो होता है, आ, जैसे सॉरी एम के अंदर बोल रहा है, फ्रीक्वेंसी के अंदर जो होता है, आप लोग कोई भी जगह पर इसको ले सकते हो, जैसे कि इसको बढ़ा सकते हो, कम कर सकते हो, घटा सकते हो। तो ये है ग्राफिकल EQ आप लोग बोल सकते हो, और वो है पर्टिकुलरली पैरामीटर के हिसाब से जो पैरामीट्रिक EQ आप लोग बोल सकते हो, पैरामीटर का हिसाब से चलता है। मगर ये EQ बहुत ही पॉपुलर है, बहुत ही अच्छा है और all type all type of, क्योंकि देखिए जब कोई कंपनी कुछ निकालते हैं, जैसे cubase बोलिए, Nuendo बोलिए, कोई कंपनी कुछ निकालता है तो वो वो लोग सोच के ही ये करते हैं, जैसे कि जो यूनिवर्सल EQ हम लोग दे रहे हैं सभी वोकल के लिए काम करे, तो काम करे और अच्छा काम करे। एट बैंड का जो EQ दिया हुआ है बहुत अच्छी EQ है, इसमें डायनेमिक काम कर सकते हो, इसका साथ साइड चेनिंग भी कर सकते हो। आ, मतलब इसके ऊपर हम बहुत सारे वीडियो दिए हैं। हमारा मोस्ट फेवरेट EQ ये भी हम यूज़ करते हैं और ये भी हम यूज़ करते हैं, और जो एम का जो EQ हम बोला है वो भी हम यूज़ करते हैं। तो इतना सारा EQ का अंदर आ, सब कुछ लेने का ज़रूरी नहीं है। अगर तीन चार पाँच टाइप फाइव टाइप्स का एक्सटर्नल और इंटरनल EQ लेके आप लोग काम करोगे तो मल्टीपल वोकल के लिए आप लोग काम कर सकते हो, ठीक है। कुछ EQ का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है, कुछ EQ का रिस्पॉन्स उतना अच्छा हम लोगों को लगता नहीं है। जैसे कि चेंज तो कर रहा है मगर इफेक्ट नहीं उत, उतना अच्छा नहीं इफेक्ट मिल रहा है। तो ये EQ सजेस्ट मतलब EQ का चूज़ करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है as per your vocal, as per your singers vocal. जैसे कि जो सिंगर्स गाना गाया है उसके हिसाब से एग्जैक्टली कौन सा EQ देना पड़ेगा, कौन सा EQ अच्छा काम करेगा वो आप लोग लगा सकते हो। अगर चाहो तो दो EQ भी लगा सकते हो, ऐसा भी ट्यूटोरियल हम दिया है। तो क्या करना है EQ में, जो फ्रीक्वेंसी बाय मिस्टेक जो आप लोगों का पास साउंड, आप लोगों का पास जो माइक्रोफोन है बाय मिस्टेक बहुत सारा फ्रीक्वेंसी वो ज़्यादा ले लेते हैं, बहुत सारा फ्रीक्वेंसी कम लेते हैं। तो जो कम है उसको थोड़ा सा डीबी बढ़ाएंगे और जो बड़ा बड़ा हुआ है अभी जो बढ़ गया है तो उसको थोड़ा सा कम करेंगे। इसमें हम लोग पहले न्यूट्रलाइज करेंगे, उसके बाद हम लोग दूसरे EQ डाल के दूसरा टोनल क्वालिटी को चेंज करना, नहीं तो थोड़ा सा ये ब्रेथ देना, नहीं तो थोड़ा सा मिड मिड हाई मिड को बढ़ा के आ, उसका अंदर जो बेसिकली जो वर्ड का स्पष्ट जो जैसे कि वर्ड ठीक से सुनाई नहीं दे रहा है तो उसको स्पष्ट करने के लिए हाई मिड को थोड़ा सा बढ़ाएँगे, अच्छा करेंगे इसको। तो फर्स्ट स्टेप जो है EQ को थोड़ा सा देखो। अभी EQ छोड़ के दूसरा पॉइंट में मत जाओ, क्योंकि जो तीन चार चैप्टर हम देंगे ये पूरा मिक्सिंग और mastering के ऊपर ही चलेगा और इसको डिवाइडेड करके हम दे रहे हैं, क्योंकि पहला पार्ट में हम लोग देखा है क्या हम लोगों का एकॉस्टिक क्या होना चाहिए, हम लोगों को माइक्रोफोन डिस्टेंस क्या होना चाहिए, और आफ्टर रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग का टाइम पर कितना बीपीएम को, सॉरी कितना लेवल को मेंटेन करते हुए हम लोगों को रिकॉर्ड करना चाहिए। उसके बाद इसका रिकॉर्डिंग हो जाने के बाद हम लोग इंसर्ट में कैसे काम करेंगे, और अगर नॉइज़ गेट करना है, अगर नॉइज़ को रिडक्शन करना है तो कैसे हम लोग रिडक्शन करेंगे, और उसके बाद कौन सा EQ हम लोग लगाएंगे जो EQ यूनिवर्सल काम करेगा, मेल वोकल के लिए भी काम करेगा, फीमेल वोकल के लिए भी काम करेगा। तो ये है फर्स्ट ट्यूटोरियल, इसका पार्ट वन बोल के हम दे रहे हैं। जल्दी जल्दी पार्ट टू निकालेंगे, निकाल देंगे। जैसे कि इसका बाद हम लोग जो यूज़ करेंगे, क्यों यूज़ करेंगे कंप्रेशन, नहीं तो क्यों हम लोग दूसरा कुछ यूज़ करेंगे और नहीं करेंगे, तो उसके ऊपर भी थोड़ा सा बातचीत करेंगे और प्रैक्टिकल भी करके देखेंगे। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. अगर ये जो सब्जेक्ट हमने चूज़ किया है ये अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो इसके ऊपर हम लोग आगे बढ़ेंगे, अगर अच्छा नहीं लगेगा तो कमेंट सेक्शन में बोल दीजिएगा, तो हम टॉपिक को चेंज करेंगे, नहीं तो ये कंप्लीट करके हम टॉपिक दूसरा टॉपिक में कौन सा टॉपिक आप लोग चाह रहे हो तो उसका ऊपर बातचीत करेंगे। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए साउंड नॉलेज को और करें अपने Music Composition का सपना साकार। Download the app now.